सरकारी विध्याले में जहरीली भोजन करने से पार्स दर्जन से भी जादा बच्चे हुए भिमार परिजनों ने विध्याले में जम करकिया बवार सारट जिले के जुम्री पंचायत अंत्रगर टिकूली कन्या मद्धि विद्याले में जहरीली भोजन खाने से पास दरजन से अधिक बच्चे अधमार हो गए इस घर्णा की सूचना मिलते ही बच्चों के परिजनों ने विद्याले परिसर में जम करहंगा मक करनाफ शू कर दिया वही आनन्फारन में सभी बच्चों को एंबिलेंश के माद्यम से छपरा सदर स्पताल भेजा गया जहां उनका उप्चार चल रहा है इस मौके पर सामाजिक कारिकरता नवी एहमद मौजूद रही है समाजिक कारिकरता नवी एहमद ने कहा कि विद्याले की लापरवाही की वज़े से करीव पांस देदन बच्चे जिंदिगी और मौस से जूंज रहे है नवी एहमद ने प्रशासन से अपील किया कि इस पूरी घटना को इमांदारी से जार्ज करके जो भी दोशी है उन्हें कड़ी से कड़ी सजा दिये जाए ताकि फिर ऐसी कोई घटना ना घटे बच्चों से सेंपल भी कलेक्ट कर जार्ज के लिए भेज़ा जाएगा उनके शरीद में पहुंची है वहीं स्थानी लोगों ने बताया कि मध्यान भोजन में चिपकली गिरी हुई थी जिसके खाने के बाद बच्चे उल्टी करने लगे और बच्चे बीमार हो गए इस पूरी घटना पर समाजिक कारिकता नवी एहमद और सदर एस्ट्रियम सरका पैनी नजर बना हुआ है सबी बच्चे अदमरा इस्तती में हैं हालत काफी नाजुक है परिजनो कर रो रो कर बुरा हाल है सोचने वाली बात है कि इतनी बड़ी लापरवाही कैसे हो गई विध्याले के अधिकार्णियों से इससे पहले भी ऐसी घटना बिहार कई जिलों से देखने और सुनने मिल चुकी है उसके बावजूद भी सरकारी विध्याले के विबाग द्वारा कोई उत्तम विवस्तान नहीं हो पारी है नवी एमत मौचकर परिजनों को विश्वास दिलाया कि सभी बच्चे स्वस्त हो जाएंगे और जो भी दोशी है उनको कड़ी से कड़ी सजा जरूर मिले